So hello everyone, welcome to abhimanu ias, number one platform for your UPSC preparation. तो स्टूडेंट, जब से 2023 का प्रीलिम्स हुआ उसी समय से बहुत सारी अटकलें लगाई गई कि एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा मुश्किल था, एग्ज़ाम में ये अलग था, एग्ज़ाम में ये लेवल था, एग्ज़ाम की कट ऑफ ये जाएगी, एग्ज़ाम की कट ऑफ वो जाएगी, एग्ज़ाम तो बहुत ज़्यादा मुश्किल था। बट आज उन सब अटकलों पे विराम लग चुका है, बिकॉज आज फाइनली आपके पास क्या हो चुका है, कट ऑफ रिलीज हो चुकी है। कौन सी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आज रिलीज हो चुके हैं, ठीक है। सो टुडे है वी हैव लिस्ट कि कहाँ पे कितने मिनिमम मार्क्स आपके पास आए हैं, ठीक है। बट इसको एक इंटरेस्टिंग वे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। ऐसे नहीं कि मैं आऊँगा और डायरेक्टली मैंने डिस्कस किया और काम खत्म, बट हम 22 से कंपेयर करके देखेंगे इसको कि 22 और 23 में कितना कुछ फर्क आया, क्या कुछ अलग था। तो चलिए चलते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को प्लीज़ मत भूलिए। चलिए देखिए, सबसे पहले स्टूडेंट्स हम अगर 22 की बात करें, सबसे पहले अगर हम 22 की बात करें फिर कंपेयर करेंगे 23 से कि 23 में क्या कुछ कहाँ पे चेंज आया। देखिए अगर हम प्रीलिम्स की बात करें, जनरल की जो कट ऑफ थी 88.22 थी, ठीक है। वहीं ई डब्ल्यू एस के लिए 82.83, ओबीसी के लिए 87.54, एससी के लिए 74.0, एसटी के लिए 69.35, पीडब्ल्यूबीडी 1 के लिए 49.84, 58.59, 40.40 एंड 41.76। क्लियर। मेंस की बात करें, जनरल के लिए 748, ईडब्ल्यूएस के लिए यही 715 थी 2022 में, ओबीसी के लिए 714, ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है। एससी के लिए 699, एसटी के लिए 706, then 677, 706, 351 and 419। अगर हम फाइनल की बात करें तो 960, देन जनरल के लिए 960, ईडब्ल्यूएस के लिए 926, ओबीसी के लिए 923, एससी के लिए 893, एसटी के लिए 900, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, इस सारे फिगर हम अभी कंपेयर करके देखेंगे 2023 के आंकड़ों से। 879, 913, 632 एंड 590। तो ये 2022 के आपके मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है जो मैं अभी आपको स्क्रीन पे आपके शो रहे हैं, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखिए, दिल थाम के 2023 की भी नज़र मारते हैं, ठीक है, क्योंकि 2023 का जो प्रीलिम्स था वो काफ़ी मुश्किल था according to the students. But जिन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अच्छे से किए होते उनको शायद अंदाज़ा लग जाता कि एक्चुअली वो क्वेश्चन रिपीटेड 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 थे, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अलग करके रिपीट किए वो क्वेश्चन थे। क्लियर, क्योंकि एनालिसिस बहुत किए इसीलिए ये सारी चीज़ें पता है। अब देखिए सी एस प्रीलिम्स जो पिछले साल कितनी थी मेरे पास 88, अभी कितनी पहुंच गई 75.4 में जनरल के लिए।
EWS के लिए पिछले साल क्या था 82.83, तो 68.02 पहुंच गई है। <coughs> वहीं ओबीसी के लिए 74.75, नेक्स्ट एससी के लिए 59.25, एसटी के लिए 47.82, PWBD 1 के लिए है 40.40, then 47.13, 40.40 and 33.68। Clear. अच्छा, मेंस की अगर बात की जाए, लास्ट ईयर मेरे पास क्या था 748, यहाँ पे कितना है 741, 7 कम, ठीक है। Then 706, 712, 694, 692, 673, 718, 396 and then 445। Final की बात की जाए, यहाँ कितना है 960 और यहाँ पे भी 7 की कमी, यहाँ पे 748 था, 741 हो गया, 60 था 53 हो गया। Then 923 EWS के लिए, OBC के लिए 919, SC के लिए 890, ST के लिए 891, then 894, 890, 930, 756 and 898 और 589। तो ये मैंने कंपेयर करके दिखाया। देखिए प्रीलिम्स का ठीक है, बाकी ऑल अराउंड अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको सेम ही आंकड़े देखने को मिल रहे हैं ज़्यादातर, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और देखिए कि सी सेट इस बार कैसा आएगा, क्योंकि प्रीलिम्स अच्छा पेपर आने की पूरी पूरी उम्मीद है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिए और जुड़े रहिए abhimanu IAS के साथ। इन आंकड़ों पे थोड़ा सा गौर डालिएगा और देखिएगा कि क्या आपका था। Thank you.